सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए इससे आपको मेरे हर नए वीडियो की जनकरी सबसे पहले मिलेगी क्योहारों का समय शुरू हो रहा है और हम अपने घर में अलग-अलग तरह की मिठाईया बना रहे हैं उसी शंकला में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सिंग दाने और तील से बनने वाली एक बहुत ही स्वादिष्ट बर्फी ये एक ऐसी बर्फी है जो हमें बहुत अच्छा टेस्ट भी देगी और इजिली हम अपने घर पे इसको बना सकते हैं आज मैं सबसे पहले आपके सामने इसी बर्फी को रख रही हूँ आईये बनाते हैं एक स्वादिष्ट मिठाई मिठाई बनाने के शुरुआत करते हैं हम यहां से यह मेरे पास सिंग दाने हैं इनको मैंने अच्छे से भून लिया है और इसके सारे चिलके निकाल दिये हैं यह भूने हुए सिंग दाने हैं जिनको मैंने चिलके निकाल दिया है यह देखिए यह मैंने लिये हैं 300 ग्राम 300 ग्राम सिग्दाने में मैं यह पर डाल रही हूं 50 ग्राम तील तील को भी मैंँ अच्छे से भून लिया है और ठंड़ा कर लिया है अब हम इन दोनों को मिरणा दालकर इसको पाउडर बनाएंगे दोनों को हम साथ में ही मिरणा डालेंगे इस तरह से फोरधा यह लेंगे और थोड़ा धिल डालेंगे अध़ धाम दोनों ले लेंगे मिक्सी में पीषने के लिए आपको मिक्सी कошरा देर तक एक ससाथ नहीं चलाना है कि केवल मिक्सी को थोड़ा सा चलाना है ? बंद कर देना है अगर आप एक साथ इसको चलाएंगे तुशिंग नाने और दोनों में से तेल निकल जाएगा और हमारा पाउडर जो हमको चाहिए वैसा नहीं होगा इसलिए हम इसको दो तीन बार इस तरह से दीरे-दीरे चला कर पीशेंगे और फिर छानेंगे 3-4 बार में तो मेंускा पीशा एक मार्न में के देख से लिए असीज चला है और इस तरह से हम इसको चला लेगे वापस इसको उसी तरह से पीसेंगे इसी तरह से हम चान चान कर यह एसा पूरा पाउडर सारे सिंग दाने का बना लेंगे इस तरह से मैंने सारा पूरा यह चान लिया है सिंग दाने और दिल का यह बुरा है इसको मैंने मिक्सिको थोड़ा थोड़ा चलाते हुए थोड़े थोड़े ही सिंग दाने में डाले थे, पूरा मिक्सर का जार होता है वो एक साथ नहीं भरना है, आपको जितना भी सिंग दाने की बर्फि बनानी है उससे थोड़ा सा सिंग दाना जादा लें, प्योंकि लास्ट में इस तरह का पूरा उपर उपर बच जाता है, किसी भी अपनी सबजी वगेरा में यूज कर सकते हैं, और यह हो गया है हमारा फाइन पाउडर, इसी से हम बनाएंगे आप अपनी बर्फि, यह 250 ग्राम सिंग दाने की हम चिकी बना रहे हैं बर्फि, उसके लिए मैंने यहां पर ली है 1500 ग्राम शकर, यह 1500 ग्राम शकर है, अब हम इस शकर के चासनी बनाएंगे, चासनी बनाने के लिए इसको पढ़ाई में डाल जाते हैं, और इसमें हम डालेंगे एक खटोडी के लगभग पानी, यह शकर अमारी ढूबेगी बस इतना ही हमको पानी डालना है, और आप हम बनाएंगे इसके चासनी, यह मिठाई शकर पानी में बुल गई है इस तरह से अभी 2-3 मिनिट इसको उबालने में और लगेंगे फिर दिखाती हूँ आपको इसको कि ये चाशनी हमको केसी लेनी है ये करते-करते हमको एक तयारी ओर करनी है क्योंकि हम बर्फी को सेड करने के लिए इस तरह मेरे पास प्लास्टिक क अधर शेट चाहिए और की मितहीरा क ceux सेटे कि नेधरो पानी है जाकि उपास्टिक येया है ये जिखे're है प्लास्टिक के शीट को रहती है और मेरे फिरल खाला करगा अधरभा नाफी जूशत करने नेज़ित हो पल्ते कि लिए तो आंई एदर देखती है हमारी प्लास्ट अभी थोड़ा टाइम ही चाशने को तीम-चार मिनट चाशनी को इसी तरह से उबलती हुए हो गए हैं चाशनी हमारी लगबग होने आ रही है देखिए इस तरह से जब हम चाशनी को नीचे गिराते हैं तो उसकी जो लास्ट ड्रॉप होती हो स्लोली इस तरह से आती है और को इसमें डाल दें चाशनी देखने का एक और तरीका होता है इस तरह से हम चाशनी को प्लेक में लेंगे थोड़ा सा उसको थंडा करेंगे अपने दोनों हाथों के बीच में रखकर इस तरह से हमको बहुत बड़ा पूरा तार नहीं बनाना है हलका सा तार इस चाशनी में बन रहा है यह देखिए इस तरह से बस इतना ही हमको चाहिए हलका ही तार हमको बनाना है पूरा बड़ा तार नहीं बनाना है नहीं तो हमारी बर्फी एकदब कड़क हो जाएगी बस इतना तार बनने लगा है बस इतना ही हमको चाहिए आए बनाते हैं अगर आप ज्यादा मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ी शक्कर और भी ले सकते हैं अब हम डालेंगे हमारा ये बूरा इसमें इस तरह से इसको एक हाट से लाते हुए सब बूरा हम इसमें डाल देंगे अच्छा से इसको फिलाके एक कर देंगे पूरा ये आटे की जिसा हो जाएगा अच्छा सा अच्छा अच्छा प्रेम मैंने इसलो कर दिया है अभी इसको अच्छे से हम मिलाएंगे कोई जल्दी करने की दूरोष नहीं है अराम से इस स्टेप से अराम से इसको अच्छे से मिलाएं इस तरह से कि इसका फ्लेम स्लो है कुछ बूंदे रोज एसेंस की यही में इसमें डाल रहे हुँं आपको आपको इसमें इलाइची का पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आप यह नहीं पसंद करते तो लेकिन इसका फ्लेवर इसके खुश्बू इसमें बहुत अच्छी आती है केवल तीन चाड ड्रॉप में इसमें डाल रही हैं वाइट रोस एसेंस के इसके खुश्बू बहुत अच कर रही हूं आप चाहिए तो इलाइची का पाउडर भी इसमें इस स्टेज पी डाल सकते हैं आई यह ला लेते हैं आपको अच्छे से छोड़ने लगेगा तब हम गेस का फ्लेव बन करते हैं आपको दो तीन मिनित चार मिनित लगबग मुझे इसको फ्लेम पे पकाते हुए हो गए हैं और यह देखिए इस तरह से यह आटे जिसा हो गया है यह देखिए अच्छे से कड़ाई को छोड़ रहा है इस तरह से अब हम यहां पर गेस के फ्लेम को अपकर देंगे और इसको करें था से रहने देंगे ओठोड़ा थंड़ा होने देंगे लगभव तीन चार मिनित के लिए हम इसको ठंड़ा था सेट करेंगे इसको इसी तरह से थोड़ा थोड़ा जैसे हो सब थाट लगने लगएगा वैसे ही हम इसकिन Communism अल you थोड़ी थोड़ी देल में इससे को सिलाते रहें ऊपर निचसे करते रहें। को पान्समिन तक मुझे इसको इससे कड़ाई में लबकर इससे हिलाएं-धंडा किया है और बस लगबग हमारा थोड़ा सा कड़क हो गया है बेटर इसको अब हम डालेंगे इस शीट पर अभी भी यह बहुत गरम है थंडा नहीं होगा है अब हम इसको इस तरह से इस प्लास्टिक के शीट पर ट्रांस्फर करेंगे यहां पर हम नाप में इसको रखेंगे और आधा प्लास्टिक इसको उपर इस सद्रहसे अभित हम प्लास्टिक आप कर लेंगे इसीटा ज्टा ंजरा अब हम जो बहुत ही शाणी बनेंगे उपर से अब देखिए उपर से कितना शाइन आ गया है इसके उपर जो तीन बार हम इसको इसी तरह से करेंगे यह अब फोड़ा घरम भी है बहुत घरम है अबी भी इसी इस टेट पर हम इसको इस तरह से यहाँ पर इस तरह से करेंगे अब हम हमारी जो शीट है इसके हाफ पोर्शन को इसके उपर इस तरह से कवर करेंगे इस तरह से और हमारा जो बेलन होता है इसकी सहायता से इसको इस तरह से रोल करेंगे मोटा पतला आप अपने पेस की अनुसार रख सकते हैं वैसे में यहाँ पर इसकी मीडियम मोटा ही ही रखोंगी अभी पूरा नहीं बेला ने इसको अभी थोड़ा है लेकिन यहां पर हम इसको के लिए थोड़ी सी मेरे पास पिस्ता है जिसको स्लाइस किया हुआ है वो डाल देती हूं पिस्ता डालने के बाद हम इसको फिर से एक बार रोल करेंगे जिससे हमारी पिस्ता इसमें अच्छे से सेट हो जाएगी आप यहाँ पर किसी ओर भी ट्रेड फुट्स का यूज कर सकते हैं लेकिन इस कलर कॉंबिनेशन पिस्ता का इस पर बहुत अच्छा लगता है इसलिए आज मैंने इसी का यूज किया है प्लास्टिक शीट को हम वापस से इसके ऊपर कवर करेंगे इसी तरह से वापस से इसको हमारे इस बेलन के सहेता से वापस बेलेंगे बीना घी से बनाए हुए ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनती है इजी लिए आप अपने घर पर बना सकते हैं और ये मिठाई बहुत हेल्दी है क्योंकि हमने इसमें न तो किसी घी का यूज किया है इसको मैंने इस तरह से ओवेल शेप दे दिया है और पूरा बेल दिया है मैंने यहां पर इसकी मोटाई मीडियम रखी है ये न तो जादा पतली है और नहीं बहुत मोटी है इस तरह से मैंने इसको बेल के तयार किया है अब हम इसको ठंडा होने देंगे जब यह अच्छे स बंद्राम नीट हो गए हैं हमारी बर्फी ठंडी हो गई है देखिए पूरी अच्छे से ठंडी हो गई है आईए आप इसके पीसेस कट कर लेते हैं देखिए कितने इजीली हम लोगों ने केवल आदे गंटे में ही इतनी अच्छी मिठाई बना ली है आप भी अपने घर पे इसी तरह की मिठाई फटाफट से बनाए बहुत अच्छी और एकदम हाईजनिक करीके से हमने अपने घर पे अपने हाथों से इतनी अच्छी कीजिए और अपने घर पे बनाए लक्षा बंदन आ रहा है और भी बहुत से त्योहार आ रहे हैं सबी त्योहारों में बनाए इस तरह की बहुत इजी और बहुत सस्ते में अपने घर पे बहुत बढ़िया से सुन्दर से मिठाई देखिए मैंने इस तरह से पहले इसको इस तरह से खड़े इस पे कट लगाए हैं और अब मैं इसको डायमन शेप में कट कर रहे हूं यह देखिए इस तरह से देखिए हमारी बर्फी पूरी तहसे बहुत अच्छे से सेट हो गई है यह देखिए कितना अच्छा पीस इसका निकल के तयार हुआ है यह देखिए इसकी मुटाई देखिए और यह देखिए और भी आपको दिखा देती दूं यह देखिए इतने अच्छी बर्फी हमारी ब बना सकते हैं और यह देखिए यह सॉफ्ट बढ़िया और बहुत अच्छी मिठाई घर पर बना के आप तयार कर सकते हैं इजी ली अपने हाथों से मेरी रेसीपी को फॉलो कीजिए और बनाईए एसी ही स्वादिश्ट सुन्दर मिठाई बहुत सस्ते में अपने घर पर आरा